और गणतंत्र दिवस समारोह के बाद News11 Bharat संवाददाता अविनाश से अविनाश ने सीएम से खास बातचीत की। आप भी सुनिए क्या कुछ कहा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने।
आज पूरा देश गणतंत्र दिवस के उल्लास में सराबोर है। गणतंत्र का मतलब ही होता है ऐसा राष्ट्र जिसकी सत्ता में जन साधारण समाहित हो। सर, ऐसा राष्ट्र जिसके सत्ता में जन साधारण समाहित हो, बहुत बड़ा अर्थ निकलता है। लेकिन पूरी आज़ादी से लेकर अब तक अगर हम बात करें, पता नहीं क्यों सत्ता से लोग ही दूर हो जाते हैं।
तो अभी आपने देखा नहीं हम कहाँ से आ रहे हैं, और सत्ता में हम लोग रहें ना रहें, बिल्कुल आम व्यक्ति की तरह और आम लोगों के बीच में रहना हमें पसंद है। आज हमने झंडोत्तोलन के बाद जो शहर में छोटे-छोटे दुकान हैं, कभी वहाँ पर चाय पिया करते थे, कभी कोई सामान खरीदा करते थे, वहाँ पर जा करके हमने चाय भी पी अभी, और भरे लोगों की भीड़। हालाँकि मुख्यमंत्री का पद हमें मिला है और एक संवैधानिक घेरे के अंदर भी हम हैं, दोनों की मर्यादा को बचाते हुए और दोनों चीजों को सम्मान देते हुए हमें आगे चलना है, ये हम सोचते हैं।
लेकिन हेमंत जी, जब आप कहते हैं कि आप बेटा हैं, कोई मुख्यमंत्री नहीं, राष्ट्र के बेटा हैं, भाई हैं, दोस्त हैं, तब ये चीज़ें लोगों को भाती हैं। ये सही बात है कि संवैधानिक रूप से आपके आने जाने से लेकर कहीं मिलना जुलना सब कुछ एक दायरे में है, लेकिन यही चीज़ तो लोग मिस करते हैं लोकतंत्र में।
अब कौन क्या करता रहा है, कैसे है, कैसे लोगों ने काम किया या करते हैं, ये तो उनका विषय है। हम ये जानते हैं कि हमें क्या करना है, हमें कैसे चलना है, इसकी हमें चिंता होती है।
हेमंत जी, एक सवाल, आप लोगों से बहुत डाउन टू अर्थ जाकर मिलते हैं। मुझे याद है जिस दिन से रिजल्ट आया है और आज के दिन तक बाहर आपके आवास के बाहर लाइन लगती है, आप एक एक लोग से मिलते हैं, कभी खड़े होकर मिलते हैं, कभी नीचे बैठकर मिलते हैं। यही मुख्यमंत्री।
हमने पहले कहा है, इस मिट्टी से जन्मे तो इस मिट्टी से हट के हम नहीं चल सकते। और इस राज की परंपरा, इस राज की संस्कृति ही और राज्यों से इस राज को अलग करता है, जहाँ पर इस मानवता का एक अलग ही पहचान है। हम प्रयासरत हैं ये चीज़ें ये बरकरार रहे, ये हमारी प्रयास।
एक सवाल बहुत वाजिब है, आप लोग बार बार जब बात करते हैं पार्टी या जेएमएम की भी बात करें, अभी भी अलग राज्य का सपना अधूरा है। ये हेमंत सोरेन जी के नज़रिए से, सरकार से कैसे वो सपना साकार होगा?
चंद दिन ही अभी अभी हमें पद ग्रहण किए हुए हुआ है। आप देखेंगे बहुत तेजी से बदलाव आपको दिखेगा। एक नई राह का आगाज हुआ है चुनाव के बाद और इस पर हम बहुत तेजी से काम कर रहे हैं। हालांकि पाँच साल बहुत बड़ा नहीं होता है एक परिवर्तन के लिए, एक लंबी लकीर खींचने के लिए, लेकिन हाँ जरूर आपको एक एहसास और एक दिशा दिखेगा जहां इस राज का एक बेहतर भविष्य की एक झलक आपको दिखेगी।
आप कहते हैं बार बार व्यक्तित्व निर्माण नहीं चाहिए, कंक्रीट का कोई निर्माण, आलीशान मकान, भवन। जब तक वो व्यक्ति उस सड़क पर चलने लायक नहीं रहेगा, ऐसे तमाम विकास का कोई आधार नहीं बनता।
नहीं, बिल्कुल हमारा व्यक्ति निर्धारित निर्माण करने का जो हमारा संकल्प है वो प्राथमिकता है और बाकी सभी चीजें चलेंगी। जहां लोगों को जिस चीज की जरूरत होगी वो मिलेगा। उस व्यक्ति का और उस व्यक्ति से जुड़ी चीजें सभी साथ में चलेंगी। ऐसा नहीं कि अगर हमने ये कहा तो सड़कें नहीं बनेंगी, लेकिन सड़क पर चलने लायक लोगों को भी हमें खड़ा करना है और जो भी संरचना हो उस संरचना का बेहतर सदुपयोग हो और वो सदुपयोग आम नागरिक करेगा। इसके लिए एक बेहतर वातावरण, बेहतर शिक्षा, बेहतर एक संस्कृति जिसको हम लोग और मजबूत करने की बात करते हैं उसको करेंगे।
शहर बनाम गांव, बहुत बड़ा फर्क दिखता है इस आज़ादी के इतने लंबे साल के बाद भी। ये, ये, ये शहर आगे निकल जाता है, गांव के लोग पीछे छूट जाते हैं। आपने अच्छी बात कही, संस्कृति, हम संस्कृति के साथ जुड़े हुए हैं।
अभी आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए और आपको हम अभी तो हम कहने पर बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं करते हैं, लेकिन करने पर ज़्यादा विश्वास करते हैं। और थोड़ा सा अब हमें समय दें और निश्चित रूप से आपको इस राज के अनुरूप राज को बढ़ता हुआ आप देखेंगे।
हेमंत जी, एक अंतिम सवाल, आपको लगता है कि इस बार जो गठबंधन की सरकार, हर बार इतिहास रहा है गठबंधन की सरकार किसी भी राज्य में रहे थोड़ी दिक्कत होती है, आपको लगता है कि नहीं इस बार?
नहीं नहीं नहीं, इस विषय पर मुझे किसी भी तरीके का चिंता करने की आवश्यकता नहीं। सबकी जिम्मेवारी है, सबकी जिम्मेवारी सुनिश्चित है और जिम्मेवारी के साथ लोग काम करेंगे। और मुझे जो जिम्मेवारी मिली है उसे बेहिचक बिना डरे हमें आगे करना है।
बहुत अच्छी बात हेमंत जी ने कही कि बिना डरे बेहिचक वो पूरा काम करना है जो जिम्मेवारी इस राज्य की जनता ने दी है। कैमरा पर्सन सुशील के साथ अविनाश कुमार, News11, दुमका।